shri Guru Granth Sahib श्लोक महला पहला। सरमो धर्मो दुई नानका, जे तनु पल्ले पाई, सो तनु मित्रू ना काढ़िए, जितु सिर चोटा खाई। जिनके पल्ले तनु वसे, तिनका नाम फकीर, जिन्ना के हृदय तू वसी, ते नर गुनी गहीर। गुरु नानक जी कहते हैं कि जिनके पास हरि नाम रूपी धन है, वे ही श्रम और धर्म में संलग्न हो सकते हैं। वे संसारिक धन हमारा सहयोगी सहायक नहीं हो सकता, जिसके कारण हमें दुख उठाने पड़ते हों। सरमो धर्मो दोई नानका, जे तनु पल्ले पाई, सो तनु मित्रू ना काढ़िए, जितो सिर चोटा खाई। जिसके आंचल में संसारिक धन दौलत होती है, वे तो सही अर्थों में फकीर होते हैं। इसके विपरीत जिसके मन में है प्रभु जी तुम स्वयं बसते वो गुणी और गहन होते हैं। जिनके पल्ले तनु वसे तिनका नाम फकीर, जिनके हृदय तू वसी ते नर गुणी गहीर। दुखी दुनी सहेलिए जाई न लगी दुख, नानक सच्चे नाम बिनु किसे न लभो भुख। रूपी भुख न उतरे जद देखा ता भुख, जेते रस शरीर के तेते लगी दुख। माया का संग्रह भी दुखों से होता है। छिन जाए, धन चला जाए तो भी दुख होता है। गुरु नानक जी कहते हैं कि सच्चे हरि नाम के बिना किसी की भूख शमित नहीं होती है। दुखी दुनी सहेलिए जाई न लगी दुख, नानक सच्चे नाम बिना किसे न लथी भुख। रूप सौंदर्य से भी तृष्णा शांत नहीं होती, जिधर किधर तृष्णा ही दिख पड़ती है। दैहिक रस वादन में दुख ही दुख होते हैं। रूपी भुख ना उतरे जब देखा ता भुख, जेते रस शरीर के तेते लगी दुख। अंधी कमी अंधो मनु मनी, अंधे तनु अंधो। चिकड़ी जाइए किया थीए, जा टुटे पत्थर बंधु। बंधु टुटा बेड़ी नहीं, ना तुन्हा ना हाथ, नानक सच्चे नाम बिनु कहते डुबे साथ।
अज्ञानपूर्ण कर्मों से मन में अंधकार रहता है और मन का अंधेरा शीर का भी अंधेरा बन जाता है। जहां पत्थर का बांध भी टूट जाए वहां गारा लगाने से क्या बनता है? बांध टूट जाए तो नौका नहीं, तुलहा लकड़ियां बांध करके बनाया तख्ता जिस पर तैरा जा सकता है नहीं। अथाह जल में कोई सहारा सूझ नहीं पड़ता। अभिप्राय यह है कि मन को बांधने के लिए संसारिक गारे जैसी कच्ची चीज काम नहीं आती, और जब मन का बांध टूट जाता है फिर संसार में कोई सुरक्षा नहीं रह जाती। गुरु नानक जी कहते हैं कि ऐसे में हरि नाम के बिना जीवों के समूह के समूह डूब जाते हैं। बंधु टुट्टा बेड़ी नहीं ना तुला ना हाथ, नानक सच्चे नाम बिनु केते डुबे साथ। लख मन सोइना लख मन रूपा, लख साहा सिरीसा, लख लश्कर लख वाजे नेजे, लखे कोड़ी पातशाह। जिथे सायरू संगना अंगनी पानी असका, कंधी दिसी न आवी ताही पवे कटा, नानक उथे जानही सा कई पातशाह। किसी के पास लाखों मन सोना हो, लाखों मन चांदी हो, लाखों शाहों का भी वह शाह हो, लाखों की सेना हो, लाखों वादन हो, उस बादशाह के पास घोड़ों की अनेक रसाले हों, किंतु जहां संसार सागर को, सागर को पार करना है, जहां अथाह आग पानी मौजूद है, किनारा दिख नहीं पड़ता है, लोग चीख चीख करके शोर मचाते हैं। गुरु नानक जी कहते हैं वहां पता चलता है कि असली बादशाह कौन है। हरि नाम धारण करने वाला शांति से उक्त स्थिति से पार लांघ जाता है, इसलिए वही बादशाह है। नानक उथे जान ही सा कई बादशाह। पौड़ी इकन्ना गली जंजीर बंदी रबानिए, बद्दे छुट्टी सच्ची सच पछानिए, लिखिया पल्ले पाई सो सच्ची जानिए, हुक्मी होई निवड़ू गया जानिए, पौजल तारन हारू शब्दू पछानिए, चोर जार जुआर पीड़े तानिए, निंदक लाई तवार मिले हड़बानिए, गुरमुखी सच्ची समाई सो दरगाह जानिए।
कुछ जीवों के गले जंजीर है और वह परमात्मा की दासता में रहते हैं। वे सत्य स्वरूप परमात्मा हरि को पहचान करके बंधन मुक्त हो जाते हैं। इकन्ना गली जंजीर बंदी रवानिए, बद्दे छुट्टी सच्ची सच्चू पछानी। कर्म का हिसाब तो चुकाना ही पड़ता है, उसे तो सच मानना ही चाहिए। ये बात आगे पता चलती है कि हुक्म के अनुसार ही प्रभु हरि सब कार्य सुलझाता है। संसार सागर से मुक्त कर देने वाला गुरु का शब्द पहचानो। चोर, जार, जुआरी आदि दुष्कर्मी कोल्हू में पीस दिए जाते हैं। निंदकों, चुगलखोरों आदि को हथकड़ी लगाई जाती है, दंड दिया जाता है। केवल वही जीव जो गुरु के माध्यम से सत्य में लीन हो जाते हैं, वही प्रभु के सम्मुख सम्मानित होते हैं। हुक्मी ओई नबेड़ू गया जानिए, पौजल तारन आरू शब्द पछानिए, चोर जार जुआर पीड़े कानिए, निंदक लाई तवार मिले हड़बानिए, गुरमुखी सच्ची समाई तू दरगाह जानिए। श्लोक महला दूजा। नाम फकीरे पातशाहू मूरख पंडित नाऊ, अंधे का नाऊ पारखू ऐवें करे गुआऊं। इल्टी का नाऊ चौधरी कूड़ी पूरे थाऊं, नानक गुरमुखी जानिए करी का एहो नियाऊं। उल्टी स्थिति है। फकीर को बादशाह समझा जाता है, मूर्ख को पंडित कहा जाता है, अंधे को पारखी कह करके बात किया जाता है, शरारती को चौधरी एवं कुलटा को प्रधान माना जाता है। नाम फकीरे पातशाहू मूर्ख पंडितों नाऊ, अंधे का नाऊ पारखू एवें करे गुआऊं, इल्ती का नाऊ चौधरी कूड़ी पूरे थाऊं। गुरु नानक जी कहते हैं कि गुरु के द्वारा ये यथार्थ प्राप्त होता है कि कलयुग का न्याय उल्टा है। नानक गुरुमुखी जानिए करी का एहू न्याय। अरना बाजां ते सिकदारा ऐना पढ़िया नाऊ, फांदी लगी जाती फाइनी अगे नाई थाऊं। सो पढ़िया सो पंडित बिना जिन्नी कमाना नाऊ, ਪਹਿਲੋ ਦੇ ਜੜ ਅੰਦਰੀ, ਜੰਮੇ ਤਾਂ ਉਪਰੀ ਹੋਵੇ ਛਾਉ। ਰਾਜੇ ਸੀ ਮੁਕੱਦਮ ਕੁੱਤੇ, ਜਾਈ ਜਗਾਨੀ बैठे सुत्ते। चाकर नैदा पाइनी काऊं, रत्तू पित्तू कुतही चटी जाऊं। जिथे जियां होसी सार, नरकी वड्डी लाइतदार। हिरन के बच्चे को सिखा करके छोड़ दिया जाता है। वह अपने अन्य साथियों को ला करके वहां लगे फंदे में फंसा देता है। वैसे ही सिखाए गए बाज और पड़े हुए अधिकारी अपने ही भाइयों को मारते हैं और उनका शोषण करते हैं। अधिकारी जन अपने ही भाइयों को मारते हैं और उनका शोषण करते हैं, अपने जाति बंधुओं को ही फंदे में फंसाते हैं। इससे आगे का ज्ञान उन्हें नहीं होता है। ਹਰਨਾ ਬਾਜਾਂ ਤੇ ਸਿਕੰਦਰਾਂ ਇੰਨਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨਾਉ, ਫਾਂਦੀ ਲੱਗੀ ਜਾਤੀ ਪਹਾਨੀ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਥਾਉ। वास्तव में पढ़ा लिखा विद्वान आंख वाला चतुर वही है जिसने हरि नाम की कमाई की होती है। पहले धरती में जड़ लगती है, फिर पेड़ बन करके छाया आती है। अतः पहले मन की धरती में हरि नाम की जड़ लगनी चाहिए, किंतु यहां बाढ़ ही खेत को खा रही है। राजे शेर की तरह रक्त पिपासु हैं, उनके अधिकारी अहलकार कुत्तों की तरह हैं। कहीं भी जा करके बैठे सोए भले जीवों को तंग करते हैं। उनके नौकर नाखूनों के समान हैं, वे घाव बना करके कुत्तों की तरह लोगों का रक्त शोषण करते हैं। किंतु जहां इनकी पड़ताल होगी वहां ऐसे चुगलखोरों की नाक कट जाएगी। ਹਰਨਾ ਬਾਜਾਂ ਤੇ ਸਿਕੰਦਰਾਂ ਇੰਨਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨਾਉ, ਫਾਂਦੀ ਲੱਗੀ ਜਾਤੀ ਪਹਾਨੀ ਅੱਗੇ ਨਾਹੀ ਥਾਉ। ਸੋ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੋ ਪੰਡਤਾ ਬਿਨਾ ਜਿਨੀ ਕਮਾਣਾ ਨਾਉ। ਪਹਿਲੋ ਦੇ ਜੜ ਅੰਦਰੀ ਜੰਮੇ ਤਾਂ ਉਪਰੀ ਹੋਵੇ ਛਾਉ। ਰਾਜੇ ਸੀ ਮੁਕੱਦਮ ਕੁੱਤੇ, ਜਾਈ ਜਗਾਨੀ ਬੈਠੇ ਸੁੱਤੇ। ਚਾਕਰ ਨੈਦਾ ਪਾਈਨੀ ਕਾਉ, ਰਤੋ ਪਿੱਤੋ ਕੁਤੀ ਹੀ ਚੱਟੀ ਜਾਉ। ਜਿੱਥੇ ਜੀਆਂ ਹੋਈ ਸਾਰ, ਨਰਕੀ ਵੱਡੀ ਲਾਈਤਵਾਰ। ਪੌੜੀ।
आपी उपाय मेदनी आपे करदा सार, पै बिनु करम ना कटिए नामी ना लगे प्यार। सतगुर ते पऊ उपजे पाइए मुख द्वार, पै ते सहजू पाइए मिली ज्योति ज्योत अपार। पै ते पै जलू लंघिए गुरमति विचारू, पै ते निर्भव पाइए जिस दा अंत न पारावार। मनमुख पै की सार ना जानी तृष्णा जलते करी पुकार। नानक नामे ही ते सुख पाया गुरमति उर तार। वह स्वयं धरती को बनाता है और उसका ध्यान रखता है। उसके भय के बिना ब्रह्म नष्ट नहीं होते हैं और ना ही हरि नाम से प्यार लगता है। ये पावन भय सतगुर के कारण उपजता है और तब जीव मोक्ष द्वार को पा लेता है। आपी उपाय मेदनी आपे करदा सार, भै बिनु भरम ना काटिए नाम ना लगे प्यार। सतगुर ते पऊ उपजे पाइए मोख द्वार। प्रभु हरि के भय से ही ज्ञान की स्थिरता मिलती है और जीव परमात्मा में विलीन होता है। भय से गुरु वचन के अनुसार भव सागर पार किया जाता है। भय से उस निर्भय ब्रह्म की प्राप्ति होती है जिसका कोई अंत या पारावार नहीं होता। मनमुख जीव प्रभु के इस भय का रहस्य नहीं जानते हैं। गुरु नानक जी कहते हैं कि गुरु मत के अनुसार हरि नाम को हृदय में धारण करके सुख प्राप्त होता है। मनमुख भय की सार न जानी, तृष्णा जलते करी पुकार। नानक नामे ही ते सुख पाया, गुरमति उर तार। श्लोक महला पहला। रूपे कामे दोस्ती भुखे सादे गड्डो, लब्बे माले कुली मिली मिचरी उंडे सौड़ी पलग्गू। पऊ के कोपी खवारू होई फकड़ू पिटे अद्दू। चुप्पे चंगा नानका बिन्नू नवें मोही गंदू। रूप सौंदर्य की काम से तथा भूख की स्वाद से दोस्ती है। लोभी धन के साथ अभेद हो जाता है। निद्रा मग्न के लिए संकरी जगह भी पलंग है। क्रोध की बकवास से मित्रता है और वह अंधा होकर के भौंकता या बकवास करता है। अतः गुरु नानक जी कहते हैं कि इससे तो चुप भली, हरि नाम के बिना अन्य सब मलिनता है।
पव के कोपु खवारू होई, फकड़ू पिटे अंधू, चुप्पे चंगा नानका बिन्नू नावे मोहि गंधू। राजू मालू रूपू जाति जोबन पंजे ठग, ऐनी ठगी जगू ठगिया किने न रखी लज। ऐना ठगनी ठग से जी गुर की पैरी पाई, नानक कर्मा बाहरे औरी कुत्ते मुट्ठे जाई। राज माल रूप जाति और यौवन, ये पांचों ठग हैं। इन ठगों ने निर्लज होकर के जगत को ठगा है। इन ठगों को वे ही ठग सकते हैं जो गुरु के चरण पकड़ते हैं। गुरु नानक जी कहते हैं कि अन्य भाग्यहीन जीवन निरंतर उससे ठगे जा रहे हैं। ऐना ठगनी ठग से जी गुर की पैरी पाई, नानक कर्मा बाहरे होरी केते मुट्ठे जाई। पौड़ी पढ़िया लिखे दारू लेखा मंगिए, बिन्नू नामे कुड़ियारू औखा तंगिए, औकट रुद्धे राह गलियां रोकियां, सच्चा बेपरवाह सबदी संतोखियां, गैर गंभीर अथाहु हाथ न लब्भी, मोहे मोही चोटा खाऊं, विनो गुर कोई न छुटसी, पति सेती करी जाऊं, नामो बखानिए हुक्मी सा गिरा देंदा जानिए। पढ़े लिखे योग्य व्यक्ति से लेखा मांगा जाता है, वह उत्तरदायी होता है। हरि नाम के बिना सब मिथ्या है, कठिन और तंग होने वाला है। वे कठिन रास्तों पर रुके हैं, उनके मार्ग रुद्ध हैं। सच्चा बेपरवाह परमात्मा शब्द के द्वारा संतोष धारण करता है। वह स्वयं इतना गहरा गंभीर है कि उसकी गहराई नहीं जानी जा सकती। उससे भी मुख सामने से निरंतर आघात सहन करते हैं। गुरु के बिना कोई छूटता भी नहीं है। हरि नाम का बखान करने वाला स्वप्रतिष्ठा अपने असली घर वैकुंठ में जाता है, सचखंड में जाता है। परमात्मा सबको अपने हुक्म के अनुसार ही श्वास ग्रास अर्थात जीवन और रोजी प्रदान करता है। गैर गंभीर ताहू हाथ न लब्भी, मुहे मुही चोटा खाऊं, बिन्नो गुर कोई न छुटसी, पति सेती करी जाऊं, नाम बखानिए, हुक्मी सा गिरा दंदा जानिए।
श्लोक महला पहला। पौने पानी अग्नि जी, तिन कियाँ खुशियाँ कियाँ पीड़। धरती पताली आकाशी इक्की, दरी रहनी वजीर। इक ना वड्डी आरजा, इक्की मरी होई जहीर। इक्की दे खाई निखुट्टे नाई, इक्की सदा फिरी फकीर। हुक्मी साजे हुक्मी टाहे, एक चसे मही लख। सब को नथे नथिया, बक्से तोड़े नथ। वरना चिन्ना बारह लेखे, बांझू लखू। क्यों कथिए क्यों आखिए, जापे सच्चो सच्चो। करना कथना कार सब, नानक आपी अकथु। अकथ की कथा सुनई, रिद्धि बुद्धि सिद्धि ज्ञानु सदा होई सुख। पवन पानी आदि तत्वों एवं आत्मा को मिला करके जीव बना दिया है। पौने पानी अग्नि जी तिनको खुशियां किया पीड़। उसे कई खुशियां और कई पीड़ाएं दी हैं। उसमें कोई धरती पाताल आकाश का स्वामी बनना चाह रहा है, कोई दूसरों के द्वार में पड़ा ही प्रसन्न है, किसी को लंबी आयु मिली है, कोई मर करके दुखी होता है, कुछ के पास इतना है कि खाने खर्चने से घटता नहीं है, कोई बेचारा सदा भीख ही मांगता रहता है। परमात्मा स्वेच्छा से बनाता बिगाड़ता है। एक क्षण अंश में लाखों रचना विनाश करता है। सबको उसने अपनी इच्छा हुक्म की नकेल डाल रखी है। जब मुक्त करता है तभी वह नकेल तोड़ता है। वह परमात्मा हरि स्वयं रंग रूप वर्ण जाति से अतीत है। उसके कर्मों का कोई हिसाब नहीं रखता है। उसके संबंध में क्या कहें, हमारे लिए तो वह ही एकमात्र सत्य का स्वरूप है। वह हमारी समझ से बाहर है। करनी कथनी सब उसी का कर्म है, किंतु वह स्वयं अभिव्यक्ति से परे है। उस अकथ की कथा जो सुन ले वह रिद्धि सिद्धि ज्ञान तथा सुख के भंडारों को पा लेता है। करना कथना कार सब नानक आपी अकथु, अकथ की कथा सुनई, रिद्धि बुद्धि ज्ञान ज्ञानो सदा होई सुखु।
अजरो अरे ता नौ कुल वंदो, पूजे प्राण होवे थिरुकंदो। कहाँ से आया कहाँ है जानो, जीवत मरत रहे परवानो। हुक्मे बुझे तत् पछाने, एह प्रसादी गुर से जाने। औंदा फड़ियगो नानक जानो, ना ना मैं जूनी पानू। जो आत्म रस का सही भोग कर सके तो नौ द्वार बहिर्मुखी वृत्तियां बंद होते हैं। श्वास श्वास प्रभु हरि नाम जपे तो शरीर स्थिर होता है। ये कहाँ से आया, कहाँ जाना है, ये झगड़ा तथा जन्म मरण का अंत होता है और मनुष्य प्रभु हरि दरबार में स्वीकार होता है। अजरू जरेता नौ कुल बंदो, पूजे प्राण होए थिरु कंदो। कहाँ ते आया कहाँ है जानो, जीवत मरत रे परवानो। जो हुक्म बूझता है तथा मूल तत्व को पहचानता है, गुरु कृपा से ही उसे वह उपलब्धि होती है। गुरु नानक जी कहते हैं कि अहंकारी जीव पकड़ा जाता है, अहम त्याग दे तो योनि चक्र में नहीं पड़ता। यह पर साधु गुरु ते जाने, होंदा फड़ी अगो नानक जानो, ना हूं ना ना जूनी पानो। पौड़ी पढ़िए नामो सलाह होरी, बुद्धि मिथ्या, बिनु सच्चे व्यापार जन्मो विरथिया। अंतु ना पारावार ना किन्हीं पाया, सबु जगो गर्भी गुआरू, तिन सच न पाया। चले नामो बिसारी तामनी ततियां, बलदी अंदरी तेलू दुविधा कतियां। आया उठी खेलूं फिरे उवतियां, नानक सच्चे मेलों सच्चे रतियां। हरि नाम गुणगान की शिक्षा ही सच्ची है, अन्य सब सोच मिथ्या। इस सच्चे व्यापार के अतिरिक्त जन्म व्यर्थ है। परमात्मा हरि का अंत या पारावार किसी ने नहीं पाया। सारा संसार अहंकार में मग्न है, उसे सत्य की अपेक्षा ही नहीं होती है।
हरि नाम विस्मृत करके जीने वाले दुखी और संतप्त रहते हैं और उस संताप की कड़ाई में दुविधा का तेल काटते हैं। इस प्रकार वे संसार में जन्मते और मरते हैं और सदैव इसी प्रकार आने जाने का नीरस खेल खेलते रहते हैं। गुरु नानक जी कहते हैं कि सत्य स्वरूप प्रभु के साथ जिस जीव का प्यार है वह उसी से लीन होता है, उसी में लीन हो जाता है। चले नामो बिसारी लामनी ततियां, बलदी अंदरी तेलू दुविधा कतियां, आया उठी खेलू फिरे उबतियां, नानक सच्चे मेलू सच्चे रतियां। श्लोक महला पहला। पहला मास निमिया मासे अंदर ही वासु, जिਉ पाई मासू मुही मिलिया, अड्डो चमो तन्नो मासू। मासू बारी कदिया मम्मा मासु गिरासू, मुँह मांगे का जीव मासे की मासे अंदरी सासू। वड्डा होया बिहानिया करी ले आया बासु, बासु ही मासू उपजे मासू सबो साकू। सतगुर मिलिए हुक्म बुझिए ताको आवे रासी, आपे छुटे न छुटिए नानक बखान विनासु। इन दो श्लोकों में गुरु नानक जी ने मांस खाने या ना खाने के संबंध में वहमों भ्रमों को दूर किया है। इसका अभिप्राय मांस खाने की छूट देना नहीं है, क्योंकि गरिष्ठ भोजन से शरीर को कष्ट होता है, उसकी मनाही से अन्यत्र कर चुके हैं। सर्वप्रथम मनुष्य का बीज आरोपण मांस से ही होता है। तेज का गर्भ में स्थिर होना मांसल क्रिया से ही संभव है, और फिर नौ मास तक मांस पेट में ही वास होता है। जब जान आई तो हड्डी, मांस, चमड़ी आदि ही प्राप्त हुआ, अर्थात ये शरीर प्राप्त हुआ। मांस से बाहर निकाला, गर्भाशय से बाहर निकला तो मांस को चूसने दुग्धपान से ही भोजन प्राप्त हुआ। मुंह, जीभ सब मांस के बने हैं, प्राण भी मांस में ही बसते हैं। बड़ा होकर के विवाह भी, विवाह में भी घर मांस ही स्त्री लाया, मांस से मांस पैदा करता रहा।
गृहस्थी बढ़ाता रहा और मांस से ही सब संबंध बने। सतगुर से भेंट हो सके, परमात्मा हरि के हुक्म का ज्ञान हो, तब मांस की ये प्रक्रिया प्रतिष्ठित हो, सार्थक हो। गुरु नानक जी कहते हैं कि अपने प्रयासों से कौन छूटता है, बल्कि इन वचनों से नाश उन्मुख हुआ जाता है। सतगुर मिलिए हुक्मों बुझिए ताको आवे राशि, आपे छुट्टे न छुटिए नानक वचनी बिनासो। मासू मासू करे मूर्खो झगड़े ज्ञानो ध्यानो नहीं जाने, कौनो मासू कौनो सागु कहावे, किसो मई पाप समाने। गेंडा मारी होम जग किए देवतिया की बाने, मासू छोड़ी बैसी न को पकड़ी राती मानस खाने। फड करी लोकां नो दिखलावी ज्ञानो ध्यानो नहीं सुझे, नानक अंधे सियो किया कहिए के न किया बुझे। अंधा सोई जी अंधु कमावे तिसु दिदे जी लोचन नाई, मात पिता को रखतो निपन्ने मच्छी मांस न खाई। स्त्री पुरखे जा निसी मेला उथे मध्य कमाई, मासू निमे मासू जम्मे हम मासे से के पांडे। ज्ञानो ध्यानो कछु सुझे नाई चतुर कहावे पांडे। बाहर का मासू मंदा स्वामी कर का मासू चंगेरा, जी अंत सब मासू होए जिए लाया वसेरा। अपखू पखी पखू तजी छोड़ू अंधे गुरु जिन केरा। मासू निमे मासू जम्मे हम मासे के पांडे। मूर्ख लोग मास मास करके झगड़ते हैं, ज्ञान ध्यान को सही स्थिति को नहीं समझते हैं। क्या मांस है, क्या शाक है, किसमें क्या पाप है, ये कोई नहीं जानता। देवताओं के स्वभाव के अनुसार मनुष्य प्राणी उन्हें प्रसन्न करने के लिए होम यज्ञ करते हुए गेंडा मार करके बलि देते हैं। जो मांस भक्षण का विरोध करते और मांस को की गंध के कारण नाक पकड़ लेते हैं, वे भी रात के अंधेरे में मांस खा जाते हैं, अर्थात अपने कुकर्मों द्वारा मनुष्यों को कष्ट पहुंचाते हैं।
वे नाक पकड़ करके लोगों को दिखलाते हैं, पाखंड करते हैं, ज्ञान ध्यान की जानकारी उन्हें नहीं होती है। गुरु नानक जी कहते हैं कि ऐसे अंधे से क्या कहें जो कहने पर भी नहीं जाने। वास्तव में अंधा वह जो अन्याय करता है और अज्ञान में विचरता है। उसके मन में वे आंखें ज्ञान चक्षु ही नहीं है, माता पिता के शुक्र तेज से पैदा हुए हैं, किंतु मांस मछली नहीं खाते। रात्रि में जब स्त्री पुरुष का मेल होता है तो मांस से ही भोग करते हैं। मांस से हमारा बीज आरोपण होता है, मांस से हम पैदा होते हैं और मांस के ही हम बने हैं। ये पंडित चतुर कहलाने वालों को सही ज्ञान ध्यान को सूझता नहीं है। बाहर का मांस बुरा लगता है, घर के मांस स्त्री संतान आदि को अच्छा समझते हैं। जीव जंतु सब मांस से पैदा होते हैं, मांस में ही पेट में वास करते हैं। जिनका गुरु अज्ञानी होता है वे अभक्ष्य को तो खाते हैं, हराम की कमाई किंतु भक्ष्य को त्याग देते हैं। अर्थात हराम की कमाई खाते हैं, यहाँ भक्ष्य से अभिप्राय मांस खाना नहीं है बल्कि सच्ची कमाई है। वे सच्ची कमाई त्याग करके हराम खाते हैं। मांस से हमारा बीज आरोपण होता है, मांस से हम पैदा होते हैं और मांस के ही हम बने हुए हैं। पंडित चतुर कहलाने वालों को सही ज्ञान ध्यान तो सूझता नहीं। पुराण और कुरान आदि में मांस का वर्णन है। चारों युगों के में मांस का व्यवहार रहा है। यज्ञ कार्य एवं विवाह आदि के शुभ अवसरों में भी मांस विद्यमान होता है। ये दोनों अवसर मांस का व्यापार हैं। एक और बलि देने से, दूसरी और स्त्री प्राप्त करने से। यहाँ मांस भोजन की बात नहीं है। स्त्री पुरुष बादशाह का सुल्तान सब मांस से पैदा हुए हैं। यदि वे नरक जाते देखते हों तो उनका दान नहीं लेना चाहिए। अर्थात मांस से पैदा हुए सब नरक तो नहीं जा रहे हैं। विचित्र व्यवस्था है कि दान देने वाला क्योंकि मांस का वहम नहीं करता, नरक में जाएगा, और दान लेने वाला क्योंकि वहम करता है, ब्राह्मण पर व्यंग है ये, स्वर्ग में जाने की आशा करता है। वाह रे पंडित, बड़ा समझदार बनता है, खुद को समझा समझता नहीं, लोगों को समझाता है।
हे पंडित, तुम्हें मालूम ही नहीं कि मांस कहाँ से पैदा हुआ। जल से अन्न, गन्ना, कपास आदि होता है। त्रिभुवन ही जल से बना है। पंडित के मत के अनुसार पानी पवित्र है, किंतु जल में भी अनेक विकार होते हैं और वह अपना रूप बदल करके अनेक रसों में प्रकट होता है। इसलिए उक्त सब वस्तुओं को छोड़ने से ही पंडित वास्तविक त्यागी, वैष्णव या संन्यासी बन सकते हैं। यही गुरु नानक जी का विचार पूर्ण मत है। मासू निमे मासू जमे, हम मासे के पांडे। ज्ञानो ध्यानो कछु सुझे नाई, चतुर कहावे पांडे। मास पुरानी मासु कतेबी, चौ जुगी मास कमाना। जज्जी काजी ब्याही सुहावे, उथे मास समाना। इस्ती पुरख निपजी मासू पति सा सुल्ताना। जे ओई बिसी नरकी जांदे ता उनका दान ना लेना। देंदा नरकी स्वर्ग लेंदे देखूं ऐ के डाना। आपी ना बुझे लोक बुझाए पांडे खरा सियाना। पांडे तू जाने ही नाई किथू मासु उपना। तोयहु अनु कमादु कमाहा, तोयहु त्रिभुनु गन्ना। तोआ आखे आऊं बहु विधि, इच्छा तोय बहुत विकारा। इते रस छोड़ी होवे सन्यासी नानक कहे बेचारा। पौड़ी। हम की आखा एक जीव तेरा अंत न किन्नी पाया। सच्चा शब्द विचारी से तुझी माई समाया। इक्की भगवा बेसी करी परम देव बिनु सतगुर किने न पाया। बेस दिसंतर भवी थके तुदी अंतरी आप लुकाया। गुर का शब्द रत्नु है करी चाननु आप दिखाया। अपना आपू पछानिया गुरमति सच्ची समाया। आवा गमनु बजारिया बजारू जिन्ना रचाया। इको थिरू सच्चा सलाहना जिन मनी सच्चा पाया।
हे परमात्मा जी, हे हरि जी, मेरे पास एक जीव है, मैं क्या कहूं, तुम्हारा भेद नहीं कह सका। जो गुरु का सच्चा शब्द विचारता है, गुरु मत के अनुसार विचरण करता है, वह तुम में ही समा जाता है। कुछ लोग वेश आडंबरी होते हैं, जो भगवा वेश बना करके गेरुए रंग के कपड़े पहन करके घूमते हैं, किंतु सतगुरु सहयोग के बिना कोई प्रभु को नहीं पा सका। लोग देश देशांतर में घूमते थक गए, तुमने उन्हीं के भीतर अपने को छिपा रखा है। गुरु का शब्द खरा रत्न है। इस सूर्य का प्रकाश भी उसने स्वयं दिया है। जीव गुरु मत के अनुसार ही अपने को पहचानता है एवं सत्य में लीन होता है। वे आडंबरों जो वेश बनाते और दिखावे करते हैं, आवागमन के चक्कर में पड़ते हैं। जिनके मन में सच्चा प्रभु प्रिय है, वे स्थिर भाव से उसकी स्तुति करते हैं और सत्य स्वरूप को श्लाघा करते हैं। देश दशंतर पवी थके तुद अंतर आप लुकाया, गुर का शब्द रत्नु है करी चानू आप दिखाया। अपना आप पछानिया गुरमति सच्ची समाया, आवाला गमनु बजारिया बाजारू जिन्ना रचाया। इको थिरु सच्चा सलाना जिन्ना मनी सच्चा पाया।